हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है Tanya fashion art YouTube channel पर। मैं दीपिका कुशवाहा आज आपको shopping bag banana बताऊंगी। तो ये देखो, मैंने पीस को रेडी कर लिया है। ये मेरे पास बचा हुआ पीस था, उसी का मैं यूज़ कर रही हूँ इसमें, और फोम सीट का भी यूज़ किया है मैंने। आप इसमें चाहो तो राइस बोरी भी लगा सकते हो। अब इसकी मैं आपको लंबाई और चौड़ाई बता दे रही हूँ। तो दस इंची की चौड़ाई है इसकी। अब मैं लंबाई नाप रही हूँ तो पच्चीस इंची की लंबाई है। इस पीस की मैंने आपको लंबाई चौड़ाई बता दी है। अब यहाँ पे हम पॉकेट डालने के लिए निशान लगाएंगे। तो साढ़े तीन इंची पे निशान लगा रही हूँ मैं। इस निशान को बिल्कुल सीधा लगा दूंगी। तो निशान मैंने देखो सीधा लगा दिया है। उसकी मैं कटिंग कर लूँगी। तो कटिंग मैंने कर ली है। इसमें हमें चैन अटैच करनी है, तो इसी के बराबर की मैंने चैन ले ली है। चैन को हमने उल्टी साइड रखा है। अब हम सिलाई लगा दी है हमने इस पर। अब टॉप सिलाई लगा देंगे। तो ये देखो टॉप सिलाई भी मैंने लगा ली है। अब दूसरे पीस को भी मैं इसी तरीके से अटैच कर लूँगी इसमें। दूसरे वाले पीस पे भी मैंने सिलाई लगा ली है। अब हमें इस पर भी टॉप सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखो इस पर भी मैंने टॉप सिलाई लगा ली है। अब इसमें हम लॉक डाल लेंगे। तो लॉक भी मैंने डाल लिया है। अभी देखो मैंने इसकी तनी भी रेडी कर ली थी। इनकी भी मैं आपको लंबाई और चौड़ाई बता दे रही हूँ। एक इंची की चौड़ाई है। अब मैं लंबाई नाप रही हूँ तो बाईस इंची की इसकी लंबाई है तनी की। अब ये हमें अटैच कैसे करनी है वो भी मैं आपको बता दे रही हूँ। अब यहाँ पर मैं निशान लगा लेने हैं। ढाई इंची पर निशान लगा रही हूँ मैं। दोनों साइड पे मैं ढाई ढाई इंची पर निशान लगा लूँगी। अब ये देखो इस तरीके से हमें रखनी है तनी। अभी मैंने रखी, यहाँ सिलाई लगानी है हमें। तो सिलाई मैंने लगा ली है। दोनों साइड पे देखो आपको दिखा दे रही हूँ, सिलाई लगा ली है मैंने, फोल्ड नहीं की अंदर की साइड मैंने। यहाँ पे हमें देखो इसी कलर की मैं पट्टी ले लूँगी। इस पट्टी को हमें इस तरीके से अटैच करना है दोनों साइड से। अंदर की साइड कपड़ा फोल्ड करके सिलाई लगा देनी है। तो ये देखो एक साइड मैंने सिलाई लगा ली है। अब हमें दूसरी साइड भी लगा लेनी है सिलाई।
तो देखो दोनों साइड पर मैंने सिलाई लगा ली है, दोनों साइड हमने पट्टी अटैच कर ली है। अब इसको हमें इस तरीके से बीच का सेंटर निकालना है इसमें। तो ये बीच में मैंने निशान लगा लिया है। अब इसी निशान पे से हमें एक और निशान लगाना है दो इंची पे। तो दोनों साइड पे मैं इसी तरीके से दो दो इंची पे निशान लगा लूँगी। इसमें हमें कपड़ा अटैच करना है पॉकेट के लिए, तो ये निशान मैंने इसके लिए लगाया है यहाँ पे। तो पॉकेट बनाने के लिए मैंने कपड़ा ले लिया है और ये देखो इस तरीके से रखना है, नीचे की साइड हमें फोल्ड करनी है और चारों साइड से सिलाई लगा लेनी है। सिलाई मैंने लगा ली है तो हमारी ये पॉकेट रेडी हो चुकी है। अब ये ऊपर के लिए मैंने एक चैन ली है, आपको चैन की लंबाई मैं बता दे रही हूँ, चौदह इंची की लंबाई ली है मैंने चैन की। अब बीच वाले सेंटर पे हमें इस तरीके से निशान लगाना है चैन में। तो ये देखो निशान मैंने लगा लिया है। ऐसे ही हमें बैक वाले पीस पे भी निशान लगाना है बीच में। तो ये देखो चैन को हमने इस तरीके से रखा है, बीच में निशान जो लगाए थे वो दोनों निशानों से मिला दिया है हमने। अब सिलाई लगा देंगे। तो सिलाई मैंने लगा ली है, अब हमें टॉप सिलाई भी लगा लेनी है। तो ये देखो टॉप सिलाई मैंने लगा ली है। अब सेम तरीके से दूसरे पीस को भी अटैच कर लेंगे हम। तो ये देखो दूसरे पीस को भी अटैच कर लिया है और मैंने दोनों पीसों को अलग अलग कर लिया है। अब इस पर भी हम टॉप सिलाई लगा लेंगे। तो टॉप सिलाई मैंने लगा ली है, अब इसमें हमें लॉक डाल लेना है। तो लॉक भी मैंने डाल लिया है। अब इसमें हम साइड लगाएंगे तो आपकी साइड की लंबाई और चौड़ाई बता दे रही हूँ मैं। इसकी लंबाई है दस इंची की और चौड़ाई है चार इंची की। अब ये अटैच कैसे करने हैं, और ये देखो मैंने ऊपर की साइड इसमें पाइपिंग लगा ली है साइड पे। अब देखो ये बीच में मैंने सेंटर पर निशान लगा लूँगी। अब ये नीचे वाले जो सेंटर पे हमने निशान लगाया है, इन दोनों को निशानों को इस तरीके से मिला के हम इसमें साइड अटैच कर देंगे। तो ये देखो मैं सिलाई लगा रही हूँ। इस तरीके से हमें सिलाई लगा लेनी है। तो ऊपर की साइड हमारा थोड़ा सा खुला रहेगा, एक इंची का गैप है इसमें, तो वो भी मैं आपको दिखा दूंगी अभी गैप। पहले हम इसे सेट कर लें अच्छे से। देखो यहाँ से मैंने थोड़ा थोड़ा चेन का हिस्सा हटा लिया है, चेन को यहाँ पे हमें पूरी सिलाई लगाने के लिए।
तो ये देखो एक साइड मैंने अटैच कर ली है इसमें। ये मैं आपको दिखा दे रही हूँ पूरी साइड को किस तरीके से मैंने सिला है। अब दूसरी साइड भी हमें सेम तरीके से सिल लेनी है। ये देखो इस तरीके से बिल्कुल हमने दोनों साइड अटैच कर ली हैं। अब ये मैं आपको दोनों साइड दिखा दे रही हूँ। अब इसमें हमें पाइपिंग अटैच करनी है। तो ये देखो इस तरीके से हमें दोनों साइड से पाइपिंग अटैच कर देनी है। तो पाइपिंग भी मैंने अटैच कर दी है, आपको दोनों साइड दिखा दे रही हूँ। और देखो चैन पे भी मैंने कपड़ा अटैच कर लिया है, लॉक ना निकले इसलिए। तो ये देखो मैं आपको ये अब खोल के दिखा रही हूँ shopping bag को कितना अच्छा बना है। और ये मैंने मीडियम साइज़ का shopping bag बनाया है। तो ये देखो मैं आपको पॉकेट भी दिखा दे रही हूँ, काफ़ी अच्छी पॉकेट है इसकी। और देखो साइड भी हमारी काफ़ी अच्छी लगी है इसमें। आप छोटा सा इस तरीके से बचे हुए कपड़े में से bag बना सकते हो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें। Thank you.